हाई गाईज वेलकम बैक तो याँ जब से आज भूल भुलाईया 3 का टीजर आया है तब से सोशल मीडिया पर एक ही चर्चा गर्म है और वो ये है कि भाई दिवाली क्लाश पे जो दूसरी फिल्म है विच इस सिंगहम अगें इसका टीजर कब तक आ रहा है इसकी भी डेट आ रहzung है सिंग हम को ले करके इसके बारे में बात करते हैं लेकिन सबसे पहले मुझे बात करनी पड़ेगी कि वहीं सोशल मीडिया पार किस टरीके का रीक्शन चल रहा है देखो हम तो सब लोग अपने पिसको अपने प्रreaction हम लोग तो बता देते हमारे को कैसा लगा है हमार बहुत ही बढ़िया लगा, वर्थ दवेट, और जो नॉस्टाल्जिया फैक्टर जिसके हम बात करते हैं, वो हमारे को इसमें भी देखने को मिलेगा, बट इफ आइव, इफ आइव, इसमें भी बात करते हैं, तो नूटरल ओडियन्स के अगर मैं बात करती हूँ, तो नूटरल ओडियन्स का रियाक्शन तो बहुत अच्छा आया है, बूल गुलायतरी के टीजर के उपर, लेकिन अब जो सिंघं के फैंस हैं, जो सिंघं को सपो होता है, और यह जो क्लैश है, यह वन साइड हो जाएगा, क्योंकि कहीं कहीं पर, भूल भुलायतरी का जो टीजर है, वो देखकर लग रहा है कि मतलब, एक तरीके से, एक नई पैकेजिंग करके, पुरानी टीम को थोड़ा देंट पेंट करके, नई पैकेजिंग करके सामन मेरा opinion नहीं है, कि social media पे बहुत लोगों का बहुत अलग-अलग type का opinion आया है, now, मैंने आपको एक चीज़ बताई कि, जब हम भूल भूलाया की बात करते हैं, तो भूल भूलाया is a movie that is going to bring a lot of nostalgia, comic relief to the people, और इस साल में हमने देखा है कि horror comedies ही सबस्यादर डॉमिनेट कर रही ह अब ये कुछ भी कहलो इसको, लेकिन ये तो रहा है कि horror comedies ही सबस्यादर डॉमिनेट कर रही है, but, Singham को हलके में नहीं लिया जा सकता है, इतना भी मैं आपको बता दू, 3rd of October, 3rd of October, date आचुकी है, Singham Again के video content की teaser होगा, जो भी होगा, तो words भी word play होता है, कुछ-कुछ नाम भ अब लोगों को बेसबरी से इंतिजार है, of this Singham Again, क्योंकि एक content तो लोगों ने देख लिया है, एक चीज तो लोगों के सामने आ गई है, अब दूसरी चीज देखनी है, दूसरा वाला देखना है, कि तुम बता तुम में कितना दम है, हमारे को भूल-भूले है, तो दिखा है, वोई characters है, वोई sidekicks है, वोई सब कुछ है, बस यहाँ पर Roo Baba versus Manjulika वाला एक angle जो है, वो नया angle आचुका है, जो कि हमने part 2 में भी देखा था, लेकिन ये Manjulika वो ही Manjulika है, that Vidya Balan वाली जो Manjulika हमने पहले OG version में part 1 में देखी थी, अब Singham के जितने fans हैं, वो यह कह रह हैं, तो इस साल भी जो आ रही है, उसको भी हम लोग यह मान के सेल सकते हैं, कि यह film भी बहुत बड़ा धमाका कर सकती है, on the box office, तो अभी दोनों ही तरफ के fans और दोनों ही जो fan wars है, वो पूरे अपने peak पर आ रही है, और यहाँ पर Singham जो है, वो भूलबलया से उपर trend कर रह पर now we need to see what Rohit Shetty has cooked, इतने सालों की महनत, इतना बड़ा नाम, इतनी बार इसका postpone होना, बहुत सारी intrigue पैदा कर चुगा है, Singham अगेन भी एक ऐसा brand है, जो बहुत अच्छी on-brown buzz लेकर के चल रहा है, तो अब लोगों को यही देखना है कि भाई, तुम ने जो दिखाना था So now everybody is waiting for that, बाकी लेकिन मुझे तो excitement देकर, BB3 को देकर भी हुई है, और सच में इंतजार मुझे सिंखम का भी है, क्योंकि अपने आप मेरे ही, जैसे मैंने का यह इसा brand है, जो अंदिखी बहुत अची solid बंकड बनाए होगो है, लोगों में, so let me know what are your thoughts on अभी क्या है आपको लगता है कि ये one-sided हो चुका है कि आपको लगता है कि Singham डॉमिनेट करेगी या फिर डॉमिनेट करने वाली है भूल भूलेया 3 on this Diwali. What are your thoughts on this? Let me know in the comment section. But if you like this video, give us a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel. Just call Starfank Shrita.